क्या आपको पता है कि दुनिया का पहला इस्कॉन मंदिर भारत में नहीं बल्कि विदेशों में बनाया गया था? बहुत से लोगों को लगता है कि यह किसी विदेशी आदमी या देशों का संगठन है, पर यह सच नहीं है। इस संगठन की नींव भारत के भक्ति वेदांत स्वामी प्रभुपाद जी ने रखी थी। दुनिया के पहले इस्कॉन मंदिर का निर्माण 1966 में अमेरिका में हुआ था। भारत के सभी इस्कॉन मंदिर में आपको विदेशी लोग दिखेंगे। ये सारे वे लोग हैं जिन्होंने हमारे सत्य सनातन हिंदू धर्म को अपनाया है। वे एक साधु की तरह अपना पूरा जीवन बिताते हैं। जब आप इन लोगों के मुंह से हरे राम हरे कृष्णा का मंत्र सुनोगे तो आपको खुद को शर्मिंदगी महसूस होगी कि यार हम अपने धर्म के संस्कार रीति रिवाज भूल गए और इन अंग्रेजों को देखो कितने खुश हैं हिंदू संस्कृति को अपनाकर। तो अगर आप इस्कॉन संस्थान के बारे में जानना चाहते हैं, यहाँ पर कुछ दिन रहना चाहते हैं या वॉलंटियर बनकर इससे जुड़ना चाहते हैं, iskcon temple घूमना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। आपके मन के सवालों के जवाब इसमें हैं। और सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें जिससे आपको हमारी हर वीडियो मिलती रहे। हम इस चैनल के जरिए लोगों तक भारत के वैदिक गुरुकुल आश्रमों, आध्यात्मिक संस्थाओं की जानकारी शेयर करते रहते हैं। इस्कॉन का अर्थ है मन की शांति, प्रसन्नता और सुख प्राप्ति करने की जगह है। वैसे तो पूरी दुनिया में बहुत से आध्यात्मिक संगठन हैं, पर इन सभी में इस्कॉन सबसे अलग है। इस संगठन से जुड़ने वाला हर एक व्यक्ति जीवन भर खुश रहता है। वो यहाँ से सीखता है कि मनुष्य जन्म का मतलब कर्म और कृष्ण भक्ति ही है। भगवान कृष्ण के संदेश को पूरे विश्व में पहुंचाने के लिए स्वामी प्रभुपाद ने इस्कॉन मंदिर की स्थापना की थी। स्वामी प्रभुपाद का जन्म 1896 में कोलकाता में हुआ था। 14 नवंबर 1977 में उनका निधन प्रसिद्ध धार्मिक नगरी मथुरा के वृंदावन धाम में हो गया था। लगभग 175 देशों में हरे कृष्ण आंदोलन फैला हुआ है और पूरे विश्व में 850 शाखाएं हैं। बेंगलोर में बना हुआ इस्कॉन मंदिर सबसे बड़ा मंदिर माना जाता है। इस मंदिर की स्थापना साल 1997 में की गई थी। वहीं साल 1975 में वृंदावन में इस्कॉन मंदिर की स्थापना की गई थी। इस मंदिर में सबसे ज्यादा श्रद्धालु दर्शन करने आते हैं। यहाँ पर 50% से ज्यादा भक्त और सेवा देने वाले लोग विदेशी हैं, इसीलिए हम भारतीयों को ये एक विदेशी लोगों का मंदिर लगता है। यहाँ पर विदेशी लोग हमारे हिंदू धर्म को अपनाकर खुद को गौरवान्वित महसूस करते हैं। यहाँ पर हम अमेरिका और अन्य विदेशी कृष्ण भक्त महिलाओं को हरे कृष्णा हरे राम मंत्र का जाप करते देखेंगे और सुंदर मन को प्रसन्न करने वाला संगीत गाती देखोगे। iskcon temple में डोनेट किए जाने वाले पैसे के बारे में भी बहुत सी बातें होती हैं कि यहाँ ब्लैक का व्हाइट किया जाता है, यहाँ का पैसा बाहर भेजा जाता है, ऐसी बहुत सी बातें। लेकिन iskcon temple में जो भी पैसा आता है उसका शत प्रतिशत मानवता के कल्याण के लिए और भुखमरी की समस्या को खत्म करने के कार्यों में लगाया जाता है। वैदिक संस्कृति को आगे बढ़ाना, गरीब बच्चों को पौष्टिक भोजन खिलाना, तनाव में डूबे करोड़ों लोगों को संकीर्तन आंदोलन के जरिए बाहर निकालना, इन सब कार्यों में इस्कॉन का पैसा लगाया जाता है। भारत में इस्कॉन हर दिन 50 लाख लोगों को प्रसादम के रूप में भोजन खिलाता है, क्योंकि भक्ति वेदांत प्रभुपाद जी का सपना था कि कोई भी व्यक्ति दुनिया में भूख से ना मरे। iskcon temple में आचार्य भक्ति वेदांत जी का मंदिर भी बना हुआ है। यहाँ 24 घंटे हरि कीर्तन चलता रहता है। यहाँ पर मंदिर के कृष्ण भक्त और सन्यासी मंत्र जप करते हैं। आप भी वहां बैठकर दिव्य वातावरण का लाभ ले सकते हैं, जिससे आपका सारा तनाव खत्म हो जाएगा और यह अनुभव बहुत शांति देता है। यहाँ एक बड़ा हॉल भी बना हुआ है जहाँ पर प्रतिदिन भागवत गीता का पाठ होता है। यहाँ पर मौजूद म्यूजियम में लगी मानव जीवन की चित्रावली में दिखाया गया है कि मनुष्य जीवन का असली उद्देश्य क्या होना चाहिए। कृष्ण जन्माष्टमी के दिन मंदिर में पैर रखने की जगह नहीं मिलती है, इतनी भीड़ मौजूद रहती है। अब मैं आपको iskcon gurukul vrindavan के बारे में बताती हूँ। गुरुकुल इस्कॉन मंदिर से करीब 12 किलोमीटर दूर बहुत ही सुदूर इलाके और एकदम शांत जगह पर है। यहाँ पर कोई डिस्ट्रक्शन नहीं हो सकता। यदि आप अपने बच्चों को संस्कारवान, मेधावी और एक अच्छा इंसान बनाना चाहते हैं और उन्हें पुराने गुरुकुल शिक्षा पद्धति के अनुसार शिक्षा देना चाहते हैं तो वृंदावन या भारत के किसी भी इस्कॉन स्कूल या गुरुकुल में एडमिशन जरूर कराएं। इस्कॉन विद्यालय में एक कक्षा हर रोज भागवत गीता की लगती है, जिसमें सन्यासी शिक्षक उन्हें श्लोक में उनका हिंदी भावार्थ समझाते हैं। साथ ही उस श्लोक का हमारे जीवन से क्या नाता है, उस जीवन ज्ञान को भी सिखाते हैं। गुरुकुल बहुत ही बड़े क्षेत्रफल में फैला हुआ है। गुरुकुल से 5 किलोमीटर दूर छोटे-छोटे 4-5 गांव हैं। यहाँ पर पढ़ने वाले बच्चों को कृष्ण जन्माष्टमी और अन्य उत्सवों को विद्यालय में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। बहुत सारी बौद्धिक, सांस्कृतिक और सामाजिक मुद्दों पर प्रतियोगिता आयोजित की जाती है। इन कार्यक्रमों में उपदेश देने के लिए बड़े-बड़े आध्यात्मिक संत आते हैं। विद्यालय परिसर बहुत ही खूबसूरत, लंबा चौड़ा, सुरक्षित और सुव्यवस्थित है। यहाँ पर पढ़ने वाले विद्यार्थियों को किसी भी प्रकार की कमी नहीं होती है। हर चीज की व्यवस्था व उनके लिए एक अलग टीचर रखा गया है। विद्यार्थियों को सुबह पौष्टिक नाश्ता और दो समय का सात्विक भोजन मिलता है। गुरुकुल में विद्या ग्रहण करने वाले बच्चों को महीने में एक दो बार वृंदावन इस्कॉन मंदिर जाने का अवसर मिलता है। इस समय सारे बच्चे बहुत ही प्रफुल्लित और प्रसन्न रहते हैं। गुरुकुल से जुड़ी सारी इंफॉर्मेशन जैसे education method, admission process, fees, facilities, ये सब आपको इस वेबसाइट पर मिल जाएगी। इस्कॉन वृंदावन में बहुत ही सुंदर गौशाला भी है। यहाँ का वातावरण बहुत ही शांत और बढ़िया है। यहाँ पर आप बहुत कम पैसे देकर रुक सकते हैं और गौ माता की सेवा कर सकते हैं। यहीं फार्म पर ऑर्गेनिक सब्जियां भी उगाई जाती हैं और उसी का खाना बनता है और यहीं पर आप भरपेट ऑर्गेनिक फूड खा सकते हैं। इसके अलावा इस गौशाला में सारी नई सुविधाएं हैं। भारत भर में इस्कॉन की 60 गौशालाएं हैं और अकेले वृंदावन गौशाला में लगभग 350 गायें, बैल और बछड़े हैं। इस्कॉन में मिलने वाले ज्यादातर गौ उत्पाद यहीं पर बनते हैं।
इस्कॉन मंदिर वृंदावन की गौशाला बहुत ही अत्याधुनिक और प्राकृतिक है। यहाँ पर गौ माता की सही तरीके से देखभाल की जाती है। अब आपको बताती हूँ कि इस्कॉन मंदिर वृंदावन में समयदान और जीवन दान कैसे करें। मतलब अगर आप यहाँ पर वॉलंटियर की तरह जुड़ना चाहते हैं, सेवा करना चाहते हैं तो क्या करना होगा। अगर आप किसी भी समस्या से परेशान हैं और कुछ समय के लिए घर से दूर रहकर मन को शांत करना चाहते हैं, भगवान के चरणों में अपने आप को समर्पित करना चाहते हैं, तो कृष्ण बलराम मंदिर इस्कॉन सबसे बढ़िया जगह है। वैसे इस्कॉन से जुड़ने की फीस एकदम निशुल्क है। अगर आप हर साल दान देना चाहते हैं तो मंदिर में जाकर अपनी मेंबरशिप रसीद बनवा सकते हैं। यहाँ पर आप समय दान और जीवन दान कर सकते हैं। समय दान का मतलब है कि कुछ समय के लिए आप वहाँ रुक सकते हैं और जीवन दान का मतलब ये है कि आप जीवन भर के लिए इस्कॉन से जुड़ सकते हैं। आपको यहाँ पर हर दिन शुद्ध भोजन खाने को मिलेगा, एक दिव्य वातावरण मिलेगा जिससे आप अपने मनुष्य जन्म को सफल बना सकें। इसके अलावा यहाँ पर हर दिन आपको विभिन्न अच्छी भक्तिमय गतिविधियां करवाई जाती हैं जिससे आप शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ रह सको। अब अगर आपको इस मंदिर से जुड़ना है तो सबसे पहले यहाँ के मंदिर के जो मैनेजर हैं उनसे बात करनी होगी और सारी बातें सच सच बतानी होगी। और अगर आपके पास कोई विशेष डिग्री या कौशल है तो आपको आसानी से मंदिर में रहने का मौका मिल जाएगा। यहाँ पर आप बहुत से कामों के लिए वॉलंटियर जुड़ते हैं, जैसे बुक डिस्ट्रीब्यूट करना, इस्कॉन में होने वाले इवेंट को मैनेज करना, फेस्टिवल अरेंज करना, खाना खिलवाना और ऐसे बहुत से काम। भारत के किसी भी इस्कॉन मंदिर से जुड़ने के लिए आप आजीवन सन्यासी बनकर भी जुड़ सकते हैं। मतलब आपको घर परिवार सब कुछ छोड़ना पड़ेगा और सिर्फ भगवान श्री कृष्ण की भक्ति में अपने जीवन को लगाना होगा। वॉलंटियर बनने के लिए आप इस मेल आईडी पर अपने बारे में, अपने स्किल्स के और अपने इंटरेस्ट के बारे में लिख सकते हैं। इस्कॉन की टीम उसी हिसाब से आपसे संपर्क कर लेगी। ऐसे भी बहुत से लोग हैं जो अगर लंबे समय के लिए नहीं रह सकते किसी पारिवारिक या सामाजिक समस्या के कारण या मन की शांति के लिए कुछ दिन वृंदावन में रहना चाहते हैं और आपके पास रुकने और खाने के लिए पैसे नहीं हैं, तो आप कुछ समय मुफ्त में यहाँ पर सेवा कार्य करके गुजारा कर सकते हैं और सभी सुविधाओं का लाभ उठा सकते हैं। साथ ही यहाँ पर रसोई का, खेती बाड़ी का, गौ सेवा का और फार्म हाउस देख रेख के काम में भी सेवा दे सकते हैं। अगर आप तनाव, स्ट्रेस, टेंशन में हैं तो यहाँ पर कुछ दिन जरूर गुजारें। वैसे मैं आपको बता दूं कि भगवान श्री कृष्ण की नगरी में कोई भूखा नहीं रहता। यहाँ पर आपको बहुत सारे संगठन और लोकल लोग सुबह नाश्ता और भोजन की व्यवस्था करते हैं। अगर आप इस्कॉन से जुड़ते हैं तो इसका बहुत लाभ आपको मिलता है। इस्कॉन भारत और दुनिया का कृष्ण भक्ति में सबसे बड़ा संगठन है, तो इससे जुड़ने के बाद आपकी अलग पहचान बनती है। आप इस्कॉन से जुड़ने के बाद अपने आप अंग्रेजी सीख जाते हैं क्योंकि यह एक इंटरनेशनल संस्था है, इसीलिए विदेशी लोग यहाँ पर ज्यादा आते हैं।
आप माहौल से ही अंग्रेजी बोलना सीख जाते हैं। जैसे जैसे आपका ज्ञान बढ़ता है, अगर आप भागवत गीता ज्ञान को आत्मसात कर लेते हो तो आपको भारत के अलग-अलग राज्यों के शहरों में घूमने का मौका मिलता है और कभी-कभी विदेशों में भी। शुद्ध पंचगव्य खाने को मिलता है, जिससे आपके शरीर के सारे रोग दूर हो जाते हैं। आपको दिव्य वातावरण मिलता है, हर समय पॉजिटिव माहौल मिलता है, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होता। इस्कॉन से जुड़ने वाले हर व्यक्ति को यहाँ के नियमों को भी मानना होता है। अगर आप भी इस्कॉन से जुड़ना चाहते हैं तो आपके लिए भी ये जान लेना बहुत जरूरी है, जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप किसी भी प्रकार का मांसाहार का सेवन नहीं कर सकते। आप गर्लफ्रेंड व बॉयफ्रेंड नहीं बना सकते। आपको काम वासना को भूलना पड़ेगा। आप प्याज लहसुन जैसे सभी तामसिक श्रेणी के भोजन नहीं खा सकते। आपको भारतीय वेशभूषा धोती कुर्ता पहनना आवश्यक है। आपको हमेशा सात्विक भोजन ही करना है, मतलब ज्यादा तला भुना आप नहीं खा सकते। आप यहाँ पर अभद्र भाषा का प्रयोग नहीं कर सकते। हर एकादशी को दो बजे तक आपको उपवास रखना होता है। अब मैं आपको इस्कॉन मंदिर की दिनचर्या भी बता देती हूँ। सुबह आपको तीन बजे उठकर नहा धोकर मंदिर की मंगल आरती में हिस्सा लेना है। फिर आठ बजे प्रभुपाद जी की आरती होती है। सुबह सुबह तुलसी माता की भी सुंदर गीत के साथ परिक्रमा के साथ पूजा की जाती है। फिर दो बजे प्रसाद शुरू होता है। संध्या काल पाँच बजे और रात्रि आठ बजे भव्य आरती होती है। आई होप कि आपको सारी जानकारी अच्छी लगे और आपके काम आए। वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन या सजेशन आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। भारत के gurukul, आश्रम या आध्यात्मिक संस्थाओं की जानकारी के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। तो फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।